Namaskar Dosto, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों यदि आप व्हाट्सएप चलाते हो ना तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में व्हाट्सएप के दो ऐसे Hidden Secret Tric के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में आपको डेफिनेटली पता होना ही चाहिए। तो ये Hidden Secret Tric कौन सी है, इसको जानने के लिए प्लीज़ वीडियो को पूरा ध्यान से ज़रूर देखना। तो चलिए मैं कर लेता हूँ वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं Vikash4u YouTube channel. अब दोस्तों जान लेते हैं व्हाट्सएप के पहली ट्रिक के बारे में। ध्यान से देखना, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों बेसिकली होता क्या है कि जब भी हम किसी के पास फ़ोटो या वीडियो भेजते हैं ना, तो वहाँ पे हमारा डाटा बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो जाता है। तो जैसा कि एक मेरा दोस्त है, इसके पास हम जो भी फ़ोटो वीडियोज़ भेजेंगे ना, तो ये जो व्हाट्सअप है हमारी डाटा को बहुत ही ज़्यादा खर्च करती है। जैसा कि कोई लॉन्ग वीडियो भेजना हो तो वहाँ पे हमारी डाटा को बहुत ज़्यादा यह कंज्यूम करती है। तो दोस्तों ऐसा क्यों ना हो कि आप कितने भी फ़ोटो वीडियो अपने दोस्तों को भेजो और आपका डाटा भी खर्च ना हो। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप के सेटिंग में आना होगा। इसके बाद आपको जाना है स्टोरेज या डाटा वाले आइकन पे। इसके बाद आपको नीचे जाने पर फ़ोटो अपलोड क्वालिटी का ऑप्शन आएगा, तो इस पे आना पड़ेगा। इसके बाद ये ऑटो पे क्लिक होगा, तो आप इसे सिंपली डाटा सेवर पे क्लिक कर देंगे और ओके कर देंगे। जिससे क्या होगा कि यदि हम फ़ोटो अपलोड करें तो उसकी क्वालिटी डाटा सेवर के हिसाब से जाए और हमारी डाटा खर्च भी बचे और साथ ही साथ क्वालिटी भी मेंटेन हो जाए। तो दोस्तों आप इस सेटिंग को करके अपने इंटरनेट डाटा को कंज्यूम होने से बचा सकते हो। दोस्तों अब बात कर लेते हैं दूसरे नंबर के ट्रिक के बारे में, जिसका आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है यदि आप व्हाट्सएप यूज करते हो तब। दोस्तों होता क्या है कि कभी-कभी आपको लगता है कि आपका जो पूरा व्हाट्सएप डेटा है वो पूरा डिलीट हो गया है। मान लीजिए कि गलती से आपसे व्हाट्सएप अनइंस्टॉल हो गई है, तो फिर आप दूसरी इंस्टॉल करके उसी नंबर से रजिस्टर करते हो, लेकिन फिर भी पूरी डेटा वापस नहीं हो पाती है। या फिर किसी न्यू फ़ोन में व्हाट्सएप चलाने जा रहे होते हो तो वहाँ भी पूरी डाटा रिकवर नहीं हो पाती है। यदि आपके साथ भी यह प्रॉब्लम है तो सीख लीजिए कि इससे निपटना कैसे है। दोस्तों इसके लिए आपको पहले से ही अपने फ़ोन में इस सेटिंग को ऑन करके रखना होगा। फिर आप चाहे अपनी व्हाट्सएप को जितनी बार डिलीट करो और दोबारा चलाओ तो पूरी डाटा रिकवर हो पाएगी। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले फिर से आपको अपने व्हाट्सएप के सेटिंग में आना होगा। इसके बाद आपको चैट वाले ऑप्शन पे जाना पड़ेगा। इसके बाद जब आप नीचे जाएंगे तो आपको चैट बैकअप का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आगे आ जाना होगा। यहाँ पे आपको केवल चैट बैकअप ही नहीं करना, आप थोड़ी सा और नीचे जाएंगे तो आपको इंक्लूड वीडियो का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ से आप अपनी वीडियो को बैकअप कर सकते हो, लेकिन इससे आपका डाटा बहुत ही ज़्यादा कंज्यूम होगा। इसके बाद आपको गूगल ड्राइव वाले ऑप्शन पे आना होगा। तो यह बाय डिफ़ॉल्ट वीकली पे क्लिक होगा, लेकिन आपको इसे डेली कर देना है।
इसके बाद आप बैकअप ओवर पे आएंगे तो यह भी बाय डिफ़ॉल्ट वाईफाई पे क्लिक होगा, लेकिन आपको वाईफाई और सेलुलर पे क्लिक कर देना है ताकि आपके फ़ोन में जो भी इसको डाटा मिले उससे यह अपना बैकअप करना शुरू कर दे। तो दोस्तों ये वो शानदार ट्रिक था जिससे आप अपनी डेटा को रिकवर कर सकते हो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।